ओम नमो नारायण। अगर आप इन सब बातों पे विश्वास करते हैं, वास्तु पे विश्वास करते हैं, तभी आप इस वीडियो को लाइक करें, नहीं तो अन्यथा ना करें। मैं हर वीडियो पे आपको यही बात बोलती हूँ। आज मैं आपको doormat से जुड़ी कुछ बातें बताऊंगी जो हमारे घर की नेगेटिविटी को दूर करता है। जब भी कोई हमारे घर आता है तो सबसे पहले अपना पैर doormat पे रखता है। बाहर की जितनी भी एनर्जी होती है वो doormat से साफ होकर के घर के अंदर आती है।
वहीं अगर आप प्लास्टिक का doormat रखते हैं या यूज़ करते हैं अपने मेन डोर पर, जिससे आप घर के अंदर घुसते हैं वहाँ पर, तो वो कभी भी हमारे घर की नेगेटिविटी को दूर नहीं करता है, क्योंकि प्लास्टिक से नेगेटिविटी नहीं जाती है।
अगर आप प्लास्टिक का doormat या रबर का doormat अगर आप मेन दरवाजे पर रखते हैं तो उसके ऊपर या तो नारियल वाला जो doormat होता है वो रख दें, या फिर उलन जो ऊन से बना रहता है वो doormat को आप उसके ऊपर रख दें। अब मैं बता दूं कि नारियल वाला doormat या ऊन से बना doormat को क्यों रखना चाहिए या कपड़े से बना doormat को क्यों रखना चाहिए।
सबसे शुभ होता है नारियल के जटा से बना हुआ doormat. जो नारियल के जटा से बना रहता है वो सबसे शुभ माना गया है। उससे हमारे घर में बाहर से आने वाली नेगेटिविटी घर के अंदर प्रवेश नहीं कर पाती है। वहीं ऊन से बना doormat वो भी बहुत ही पावरफुल होता है, या कपड़े से बना doormat बहुत ही पावरफुल होता है, क्योंकि अक्सर आप देखे होंगे कि हमारा आसन जो रहता है पूजा का, वो भी उलन ऊन से ही बना रहता है या कपड़े से बना रहता है या नारियल के जटाओं वाला रहता है या जूट से बना रहता है। तो ये सब बहुत ही पावरफुल doormat है। अगर आप नारियल के जटाओं वाला doormat इस्तेमाल करते हैं या उलन doormat इस्तेमाल करते हैं या जूट से बना या कपड़े से बना आप अपने मेन डोर पे रखते हैं, अगर आपको प्लास्टिक का रखना भी है तो नीचे प्लास्टिक रख के ऊपर से ये doormat रख दीजिए, तो इससे आपके घर में बाहर से आने वाले नेगेटिविटी नहीं आएगी अंदर और घर खुशहाल रहेगा। ये वास्तु के अनुसार से मैं बता रही हूँ। अगर अच्छा लगे मेरी वीडियो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा।